पवन सिंह के नाम का दिन रात माला जपने वाली डिम्पल सिंह जब खेसारी लाल यादव के नए सावन के गाने पर रील बनाती हैं तो खेसारी के फैंस डिम्पल सिंह को ट्रोल करने में पीछे नहीं रहते हैं। डिम्पल सिंह का एक वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी तेजी से चर्चे में है, जिसमें वो खेसारी लाल यादव के करीबी राइटर टुनटुन यादव के साथ खेसारी के नए गाने फूल बेलपत्ता पर डांस करते हुए रील बनाई है। और जब से खेसारी के फैंस ने डिम्पल सिंह का ये रील देखा है, तब से डिम्पल सिंह को सोशल मीडिया पर खूब ट्रोल किया जा रहा है। डिम्पल सिंह खेसारी पवन के एक हो जाने के बाद से इन दिनों सबसे ज्यादा ट्रोल की जा रही हैं। इससे पहले खेसारी के फैंस ने डिम्पल सिंह को तब ट्रोल किया था जब पवन सिंह की हीरोइन कही जाने वाली डिम्पल सिंह का एक तस्वीर खेसारी लाल यादव के साथ और उनके टीम मेंबर्स के साथ सोशल मीडिया पर सामने आया था, जिसको देखकर ये अनुमान लगाया जा रहा था कि हो सकता है आने वाले दिनों में डिम्पल सिंह और खेसारी लाल यादव का कोई नया गाना आने वाला है। उसके बाद डिम्पल सिंह को अब दोबारा से एक वीडियो के लिए ट्रोल किया जा रहा है और ऐसे में हम ये देखकर कह सकते हैं कि खेसारी पवन के एक होने के बाद अगर सबसे ज्यादा कोई ट्रोल हो रहा है तो वो है भोजपुरी मॉडल डिम्पल सिंह। और डिम्पल सिंह खेसारी के साथ नजर आने के बाद, उनके गाने पर रील बनाने के बाद जितना ट्रोल हुई हैं या हो रही हैं, उतना तो यामिनी सिंह खेसारी लाल यादव से अलग होकर भी ट्रोल नहीं हुई, बल्कि यामिनी सिंह खेसारी लाल यादव को छोड़कर भोजपुरी एक्टर चिंटू पांडे के पास जब गई तब भी सबसे ज्यादा खेसारी लाल यादव ही ट्रोल किए गए। अब डिम्पल सिंह के साथ ऐसा क्यों हो रहा है? पवन खेसारी के एक हो जाने के बाद भी खेसारी के फैंस डिम्पल सिंह को क्यों ट्रोल कर रहे हैं, ये हम आपको आगे की वीडियो में समझाएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। 16 जुलाई से पहले यानी लखनऊ वाले अवार्ड शो से पहले भोजपुरी अभिनेत्री डिम्पल सिंह जहां भी किसी स्टेज शो में जाती थी वो हर बार पवन सिंह का गुणगान करती थी, पवन सिंह का डायलॉग बोलती थी। वो कहती थी कि खाली बबुआने के रात चली, बबुआने के रात चलल बा, बबुआने के रात चली। वो हर जगह पवन सिंह का समर्थन करती थी। डिम्पल ना सिर्फ अपने स्टेज शो में बल्कि डिम्पल सिंह जब भी कभी पवन सिंह के साथ भी कहीं स्टेज शो करने जाती थी, वहां भी डिम्पल सिंह पवन सिंह को खुश करने के लिए जानबूझकर पवन सिंह के उन सारे पुराने डायलॉग्स को बोला करती थी जो पवन सिंह ने कभी अपने मंच से, कभी अपने इंटरव्यू में, कभी अपने लाइव में बोला था। और ये सब डिम्पल सिंह सिर्फ इसलिए करती थी ताकि उनको इस, ताकि उनके इस व्यवहार से पवन सिंह उन पर हमेशा खुश रहें और अपने साथ नया-नया काम करने का मौका देते रहें। डिम्पल सिंह को पवन सिंह का चापलूसी करने का फायदा भी मिलता था और ये सच है कि डिम्पल सिंह ने पवन सिंह का डायलॉग बोल बोलकर पवन सिंह की चापलूसी कर करके अपना चेहरा चमका लिया। खेसारी लाल यादव के फैंस को डिम्पल सिंह की आदत बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी। खेसारी के फैंस को इस बात से दिक्कत नहीं होती थी कि डिम्पल सिंह पवन सिंह की तारीफ क्यों करती हैं। खेसारी के फैंस को ये बात बहुत बुरी लगती थी कि जिस डिम्पल सिंह को खेसारी लाल यादव ने लॉन्च किया, जिस डिम्पल सिंह ने पहले खेसारी लाल यादव के साथ काम किया, जिसकी पहचान खेसारी लाल यादव से थी, वो डिम्पल सिंह किसी स्टेज शो में जाती थी तो वहां अगर कोई डिम्पल सिंह से खेसारी लाल यादव का गाना गाने का डिमांड करता था या फिर अगर पब्लिक कभी चाहती थी कि Dimple Singh Khesari के गाने पर डांस कर दे तो Dimple Singh ऐसा नहीं करती थी, बल्कि वो खेसारी के गाने को बंद कराकर पवन सिंह का गाना बजाकर वहां डांस करने लगती थी। और जब भी कोई उनसे खेसारी का गाना गाने को कहता था तो तो Dimple Singh उसकी बात को इग्नोर करके पवन सिंह का गाना गाने लगती थी, बबुआन का गुणगान करने लगती थी, पवन सिंह की तारीफ करने लगती थी, पवन का डायलॉग बोलने लगती थी, पवन के गाने पर डांस करने लगती थी। और Dimple Singh ये सब सिर्फ इसलिए करती थी क्योंकि उस वक्त पवन खेसारी के बीच विवाद चलता था। उस वक्त पवन खेसारी एक दूसरे के सबसे बड़े विरोधी, सबसे बड़े दुश्मन हुआ करते थे। और ये सच है कि उस वक्त Dimple Singh का गाना सबसे ज्यादा पवन सिंह के साथ आया है और वो वक्त था जब Dimple Singh के ऊपर पवन सिंह की हीरोइन का टैग लग चुका था। और Dimple Singh नहीं चाहती थी कि किसी भी वजह से, किसी भी कारण से, मेरी किसी भी एक गलती से मेरे पास से पवन सिंह की हीरोइन का टैग हटे। और अगर वो उस वक्त खेसारी के गाने पर डांस कर लेती या खेसारी के गाने पर रील बना देती तो पवन के फैंस उनसे नाराज हो जाते। और डिम्पल को भी इस बात का डर कहीं ना कहीं हो गया था कि वो कुछ भी ऐसा करेंगी तो उनको पवन सिंह के साथ काम करने का मौका नहीं मिलेगा। इसी लालच में अक्षरा पवन के विवाद के बाद भी Dimple Singh पवन सिंह का साइड लेती हैं। एक लड़की होने के बावजूद Dimple Singh को अक्षरा सिंह का साइड लेना चाहिए था, लेकिन वो पवन सिंह से काम के लालच में अक्षरा सिंह के समर्थन में एक शब्द नहीं बोलती हैं, बल्कि वो उल्टा अक्षरा सिंह को ही बदनाम करती हैं। यहाँ तक कि खेसारी पवन के विवाद में भी वो अपने फायदे के लिए पवन सिंह का चमचई करती हैं, हर जगह पवन का डायलॉग बोलती रहती हैं। लेकिन जो Dimple Singh दिन रात पवन सिंह का गुणगान करती थी, वो अचानक से पवन खेसारी के एक हो जाने के बाद जब खेसारी लाल यादव के गाने पर रील बनाती हैं तो खेसारी लाल यादव की टीम के साथ उनकी जब तस्वीर बाहर आती है तो खेसारी के फैंस उनको ट्रोल करने में जरा भी पीछे नहीं हटते हैं और ट्रोल करते हुए सोशल मीडिया पर लिखते हैं कि सिस्टम के नीचे रहना पड़ेगा। किसी ने लिखा कि अब बताओ पावर कहाँ से आता है, क्योंकि Dimple Singh अक्सर कहा करती थी कि पावर तो पवन सिंह से ही शुरू होता है, पावर दूसरा कोई कहाँ से ले आएगा। वहीं किसी ने लिखा कि रात भर नाचायिब रे डिंपलवा। बाकी आपका इस पर क्या कहना है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो के साथ, तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।